Total vacancy के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ए एन एम दस हज़ार सात सौ नौ के कट ऑफ के बारे में। एकदम एग्जैक्ट कट ऑफ होगा। आप चाहो तो इस वीडियो को सेव करके रख लो। जैसे ही बीटीएससी से फाइनल कट ऑफ रिलीज किया जाता है, आप पॉइंट टू पॉइंट मैच करके देख लेना। उसके बाद आप खुद ही कमेंट करोगे, हाँ सर आपका एकदम एग्जैक्ट कट ऑफ था। ये जो कट ऑफ हमने बनाया है, ये कट ऑफ ऐसे ही हवाबाजी में नहीं बनाया गया है। ये कट ऑफ एकदम प्रोफेशनली तरीके से गूगल फॉर्म के माध्यम से सर्वे किया गया था, उसके बाद ये कट ऑफ रिलीज किया जा रहा है। तो आप सभी आंख बंद करके इस कट ऑफ पे भरोसा करें, यही कट ऑफ बीटीएससी भी रिलीज करेगा। तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि टोटल जो वैकेंसी थी वो दस हज़ार सात सौ नौ था और काउंसलिंग में टोटल तीन गुना एप्लीकेंट्स को बुलाया जा रहा है। मतलब आपका जो कंपटीशन होने वाला है वो दो लोगों से होने वाला है। सबसे पहले तो आप इसको अच्छे से समझिए कि जो एक पद है उसके लिए आपको तीन लोगों को बुलाया जा रहा है काउंसलिंग में। एक पद एक पद के लिए तीन लोगों को बुलाया जा रहा है, उसमें से एक का सिलेक्शन होगा और दो लोगों को बाहर निकाल दिया जाएगा। तो आपको इंश्योर करना है कि इन दो लोगों से ज़्यादा मार्क्स आपका हो और सब कुछ सही हो, कोई भी जाली डॉक्यूमेंट्स ना हो, कुछ भी गलत जानकारी ना भरी गई हो। तो आप लोग अपना जो मार्क्स स्पुतनिक में दिखाया गया था उससे अपना मार्क्स यहाँ इस वीडियो से मिलाते चलिएगा, तो आपको एकदम एग्जैक्ट अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका नौकरी कितना तक हद तक कंफर्म है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जनरल के बारे में। तो जनरल में टोटल तीन हज़ार पाँच सौ उनचालीस पद थे, जिसमें से कि अगर आपका नंबर fifty fifty two point five nine है तो आपको काउंसलिंग में बुलाया जाएगा। और ये बात आप सभी को हाल फिलहाल में स्पुतनिक के माध्यम से पता चल गया होगा। अगर अगर आपका स्पुतनिक में सब कुछ सही है तो आप लोग समझ लीजिए कि आपको काउंसलिंग में बुलाया ही जाएगा, इतना मार्क्स है तो। और जिनका डिस्क्वालीफाई हो गया है उनको स्पुतनिक में ही बता दिया गया है कि आप डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं। तो आ, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आ, आपको काउंसलिंग में बुलाया जाता है तो आपके पास 54 मार्क्स होने चाहिए नौकरी के लिए। इसमें भी सेम है कि तीन हज़ार पाँच सौ उनचालीस है तो तीन गुना कैंडिडेट्स आएंगे और आपका सिलेक्शन तीन में से किसी एक का किया जाएगा। तो आपका दो से कंपटीशन एकदम टफ कंपटीशन होने वाला है। तो 54 मार्क्स अगर आपके पास हैं तो आप निश्चित रहिए आपका सिलेक्शन तय है। अब बात कर लेते हैं बीसी की। तो बीसी का जो था टोटल 2403 पदों पे वैकेंसी आई थी और अगर आपको काउंसलिंग में जाना है तो 50.1 मार्क्स होने चाहिए बीसी के लिए। जो स्पुतनिक के माध्यम से जो रिजल्ट जारी किया गया है, अगर उसमें आपका सब कुछ सही है और 50.1 मार्क्स है और उसमें आपका सब कुछ सही दिखा रहा है तो आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। उसका भी लिस्ट जल्द ही जारी होने वाला है। तो अगर आपका उसमें 52.5 है तो आप बीसी बीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आप अपना जॉब एकदम कंफर्म समझ सकते हो, एकदम एग्जैक्ट कट ऑफ है, यही कट ऑफ बीटीएससी भी रिलीज करने वाला ही है।
अब हम लोग ईबीसी का बात कर लेते हैं तो ईबीसी में टोटल एक हज़ार छः सौ उनतीस पद पे वैकेंसी आई थी, जिसमें से कि, कि काउंसलिंग के लिए 48.5 मार्क्स होने चाहिए और फाइनल फाइनल जॉब के लिए जॉब सिलेक्शन के लिए आपके पास 49.5 मार्क्स होने चाहिए। फाइनल जो जॉब लिस्ट जारी किया जाएगा उसमें आने के लिए। तो अगर आपके पास 49.5 मार्क्स हैं तो आप अपना जॉब कंफर्म समझो। अब बात कर लेते हैं एससी का। तो एससी के लिए 45 जो मार्क्स होने वाला है वो काउंसलिंग के लिए होने वाला है और 47.5 मार्क्स आपको कंफर्म एकदम जॉब जॉब के लिए होने वाला। अगर इतना मार्क्स है तो एकदम निश्चित रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सके। तो 47.5 है तो आप कंफर्म हो जाइए कि आपका जॉब सिक्योर है। और इसमें जो Total Vacancy था वो 2188 पदों पर था। अब बात कर लेते हैं एसटी का। तो एसटी का अगर आपने सब कुछ सही सही फॉर्म अप्लाई करते समय सब कुछ सही सही भरा था और स्पुतनिक में भी आपका सब कुछ सब कुछ सही सही है, तो अगर आपका स्पुतनिक में आ गया है तो आप ये निफिक्र हो जाइए कि अब आपका जॉब कंफर्म है, क्योंकि इसमें पॉपुलेशन बिहार में बहुत ज़्यादा कम है एसटी का, तो इसके लिए कोई सोचना नहीं है। अगर आप एसटी में हो, सब कुछ सही है, तो मार्क्स वार्क्स का कोई झंझट ही नहीं है, आपका एकदम सिलेक्शन तय है। इसमें तो ऐसा नौबत आ जाता है कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा हो जाती है और नंबर नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स ही कम हो जाते हैं। अब बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस का। तो ईडब्ल्यूएस का टोटल आठ सौ अड़सठ पदों पे वैकेंसी थी, जिसमें से अगर आपका 45.5 मार्क्स है तो आपको काउंसलिंग में बुलाया जाएगा और 47 मार्क्स पे आपका सिलेक्शन कंफर्म है। तो आप सभी लोग एकदम निश्चित रहिएगा कि 47 मार्क्स है तो एकदम निश्चित हो जाइए कि हाँ आपका जॉब लग गया। जिन जिन लोगों का भी जॉब लगता है, आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। जिन लोगों का कट ऑफ इसमें आ गया है, कट ऑफ में आप पार कर गए हो, एकदम निश्चित रहिए कि आपका जॉब लग जाएगा। आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं, आपका जॉब लग जाएगा, कंफर्म है, निश्चित रहिए एकदम। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव जानकारियों के लिए। एकदम मेहनत करके एकदम क्वालिटेटिव कंटेंट आपके पास पहुंचाया जा रहा है। और जो लोग भी कमेंट में निगेटिव कमेंट कर रहे हैं उन सभी से मैं दरख्वास्त करता हूं कि आप और उसको बढ़ा दें, आपसे कोई फ़र्क नहीं हमें पड़ने वाला है। इस वीडियो से संबंधित कोई भी डाउट हो आप एकदम कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, उसका रिप्लाई दिया जाएगा। आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे भी आप कोई भी डाउट पूछोगे आपको इंस्टेंट के इंस्टेंट आपको वहां पे सॉल्यूशन मिलेगा। तो निश्चित रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर से किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.